नमस्कार किसान भाइयों, सभी का स्वागत है हमारे channel पर। मैं हूं आपका दोस्त मनीष Dhakar। जैसा कि किसान भाइयों, अभी गर्मियों का सीजन चल रहा है और कहीं कहीं पर छोटे छोटे फल भी आना शुरू हो गए हैं। किसान भाइयों, आम के अंदर जो फूल आते हैं उस समय बहुत ही ज़्यादा समस्या आती है कि पहला है फूल का झड़ना और दूसरा है छोटे फल का झड़ना। दोस्तों, इनके कुछ कारण रहते हैं जिनकी वजह से ये झड़ते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम यही बात करने वाले हैं और पूरी जानकारी हम इस वीडियो के माध्यम से आपको देंगे। दोस्तों, तो वीडियो के अंत तक जरूर बने रहें। channel पर पहली बार आए हो तो channel को जरूर सब्सक्राइब करें। सबसे पहले बात करते हैं किसान भाइयों, जब किसान भाइयों फूल आ जाते हैं उसके बाद उसके बाद आम के अंदर मोड़ आते हैं। उसके बाद झड़ने की समस्या के तीन कारण हैं दोस्तों। पहला होता है दोस्तों फंगस का अटैक, दूसरा होता है कीट का अटैक और तीसरा होता है न्यूट्रिशन की कमी। सबसे पहले बात कर लेते हैं किसान भाई कीट का अटैक। किसान भाई आम के अंदर के अंदर छोटे छोटे कीट रहते हैं जो कि उसके रस को चूसते रहते हैं। किसान भाई जो पौधा होता है वो वहाँ पर न्यूट्रिशन पहुँचाता है तो उतना उसके पास पहुंच नहीं पाता है वहां पर, तो उससे क्या होता है कि फूल कमजोर होकर झड़ जाते हैं। और दूसरा होता है फंगस का अटैक। फंगस का भी कीट की तरह एक ही जैसा काम होता है, तो फंगस भी उसके अंदर फैल जाता है और उसके रस को चूसता रहता है, जिससे भी फूल झड़ जाते हैं। तीसरा है वो न्यूट्रिशन की कमी। न्यूट्रिशन की कमी भी एक कारण है दोस्तों पौधे के अंदर फूल झड़ने का। किसान भाई ये तो हो गई इनकी हानियाँ। अब बात करते हैं कि बात करते हैं इसके क्या उपाय हैं हमारे पास। सबसे पहले बात करते हैं कीट के बारे में दोस्तों। इसके अंदर किसान भाई कोई सा भी सिस्टमेटिक फंगिसाइड होता है उसका हम स्प्रे कर सकते हैं, जैसे कि इमिडाक्लोप्रिड बुफ्रोजिन पच्चीस परसेंट एस सी फॉर्म में आता है दोस्तों। इनमें से कोई सा भी हम फंगिसाइड का इस्तेमाल कर सकते हैं, जो उसके अंदर कीट होते हैं वो खत्म हो जाते हैं इससे। और उसके अंदर किसान भाई हम फंगिसाइड भी मिला सकते हैं, जैसे मैंकोजेब प्लस कार्बेंडाजिम भी मिला सकते हैं। किसान भाई जो फंगस होती है उसको कंट्रोल करने के लिए हम मैंकोजेब प्लस कार्बेंडाजिम का इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि बाजार के अंदर आता है साफ का हम इस्तेमाल कर सकते हैं। अब बात करते हैं न्यूट्रिशन की कमी। न्यूट्रिशन की कमी होती है वो सबसे ज़्यादा फूल आते समय होती है। बोरॉन प्लस जिंक की कमी होती है दोस्तों। किसान भाई एक बार हमको बोरॉन प्लस जिंक का स्प्रे जरूर करना चाहिए। बोरॉन का जो काम होता है उस परागण की जो क्रिया होती है उसको सहायता प्रदान करना। सही तरीके से पौधा ग्रोथ नहीं करेगा दोस्तों तब फूल झड़ेंगे दोस्तों। यह बहुत ही महत्वपूर्ण कारण होता है। तो किसान भाई आप इन तीनों का इस्तेमाल करते हैं, आपके जो फूल झड़ने की समस्या होती है वो खत्म हो जाएगी दोस्तों। अब बात करते हैं दोस्तों जब फल बन जाते हैं उसके बाद में हमको क्या परेशानी आती है। फल के समय किसान भाइयों इन तीनों की समस्या रहती है। फल बनने के बाद किसान भाइयों हम कोई सा भी सिस्टमेटिक फंगिसाइड का इस्तेमाल कर सकते हैं और उसके साथ साथ ही किसान भाइयों प्लानोफॉक एन ए हार्मोन्स का भी इस्तेमाल कर सकते हैं दोस्तों। बीस एम एल का आप स्प्रे कर सकते हैं। उसके साथ साथ ही किसान भाई आप जीरो जीरो पचास का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसके अंदर पोटाश की मात्रा होती है, तो इसको भी हम साथ में मिलाकर स्प्रे कर सकते हैं दोस्तों। तो दोस्तों हम इनका स्प्रे करते हैं तो हमारे आम के अंदर जो समस्या आ रही है वो दूर हो जाएगी दोस्तों। दोस्तों आप इन दोनों का ध्यान रखते हैं, आपके आम की फसल के अंदर फूल झड़ना और फल झड़ना दोनों समस्या दूर हो जाएगी दोस्तों। तो दोस्तों ये है छोटी सी जानकारी आम के बारे में। यदि किसान भाई ये छोटी सी जानकारी पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर जरूर करें। यदि channel पर पहली बार आए हो तो channel को जरूर सब्सक्राइब करें। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों आप सभी का। जय हिंद, जय भारत।